हेलो Friends, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस video में हम बात करने वाले हैं Alluniversityexam2020 के बारे में। तो Friends, सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इसे एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर लें, डाल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि University Exam 2020 से संबंधित सभी जानकारी आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए Friends, video को स्टार्ट करते हैं। तो Friends, सभी स्टूडेंट के लिए एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। ये बड़ी खबर एग्जाम से रिलेटेड, एग्जाम कब होने वाले हैं, कब से स्टार्ट होने वाले हैं और कब आपका रिजल्ट आने वाला है। तो Friends, आपको मैं वो news पर ले चलता हूँ। तो Friends, ये देखिए स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, लॉकडाउन खत्म होने के तीन सप्ताह बाद परीक्षा। जी हाँ Friends, ये देखिए, लॉकडाउन खत्म होने के तीन सप्ताह बाद उच्च शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा और व्यावसायिक शिक्षा की बाकी बची परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। जून के अंतिम या जुलाई के प्रथम सप्ताह में रिजल्ट आएगा। गुरुवार को उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा की अध्यक्षता में हुई शिक्षा कमेटी की बैठक में यह फैसला लिया गया। डॉक्टर शर्मा ने प्राथमिकता के आधार पर विश्वविद्यालय व डिग्री कॉलेजों में बीए, बीएससी, बीकॉम सहित अन्य सभी पाठ्यक्रमों की बाकी परीक्षाएं कराने को कहा है। तो Friends, लगातार एग्जाम को लेकर अफवाहें जो उड़ाई जा रही हैं, जो एग्जाम नहीं होगा, काफ़ी यूनिवर्सिटी तो प्रीवियस ईयर के आधार पर प्रमोट करने के संदर्भ में लगातार ज्ञापन दे रही हैं और लगा, लगातार प्रस्ताव पारित हो रहे हैं। उनके बीच यूपी की सभी यूनिवर्सिटी के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी स्टूडेंट के लिए, क्योंकि माननीय उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने बिल्कुल स्पष्ट कह दिया है शिक्षा कमेटी की बैठक की अध्यक्षता करते हुए कि लॉकडाउन खत्म होने की तीन सप्ताह बाद आपकी परीक्षा कराई जाएगी, जिसमें उच्च शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा और व्यावसायिक शिक्षा की जो परीक्षाएं बची हुई हैं वो ही कराई जाएंगी। क्योंकि लगातार स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि जो हो चुकी हैं वो क्या दोबारा वो नहीं कराई जाएंगी। Friends, जो परीक्षाएं बाकी बची हुई हैं वो ही कराई जाएंगी। और जो विश्वविद्यालय का रिजल्ट जून के फर्स्ट वीक में आ जाता था, तो स्पष्ट देखिए जून के अंतिम या जुलाई के प्रथम सप्ताह में रिजल्ट आएगा। गुरुवार को डॉक्टर दिनेश शर्मा की अध्यक्षता में एक शिक्षा कमेटी की बैठक, बैठक हुई है और वहां डॉक्टर शर्मा ने प्राथमिकता के आधार पर विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेज की जो बीए, बीएससी, बीकॉम सहित अन्य पाठ्यक्रमों की जो बची हुई परीक्षाएं हैं उनको सबसे पहले कराने को कहा है। उसके संबंध में उन्होंने कहा है कि लॉकडाउन खत्म होने के तीन सप्ताह बाद परीक्षाएं स्टार्ट हो जाएंगी।
तो फ्रेंड्स, अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल जारी रखिए, कतई इसे गिव अप ना कीजिएगा। और फ्रेंड्स, भरोसा रखिएगा कि जैसे ही University Exam 2020 के संबंध में कोई नई जानकारी मिलेगी, कोई नया नोटिफिकेशन यूनिवर्सिटी द्वारा पारित किया जाएगा, आपके पास सबसे पहले वीडियो आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, फाइनली यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी आपके जो क्वेश्चंस जिनके आपके कमेंट के जवाब आपको ना मिल पाए हों, कमेंट करके जरूर बताइए, उनके आपके जवाब जरूर मिलेंगे। क्योंकि एक दो दिन से लगातार कुछ इंटरफेयर कुछ लोग कर रहे थे, उन्हें हमने सबक सिखा दिया है। Thanks for watching and subscribe my channel.